प्रिय छात्रों, Ek Prayas चैनल पे आप सबका स्वागत है। आज हम आप लोगों को असेंबली लैंग्वेज प्रोग्रामिंग का जो अंतिम टॉपिक है that is input output and machine control instructions group, आज वो डिस्कस करेंगे और इसके बाद 8086 के बेसिक्स को हम लोग स्टडी करेंगे। तो चलिए आइए शुरू करते हैं input output machine control instruction group को। उससे पहले हम लोग फिर से एक बार नोटेशंस देख लेते हैं ताकि बार बार प्रैक्टिस करने से ये चीज़ें याद हो जाएं और जब इंस्ट्रक्शंस आप पढ़ें तो ये सारी चीज़ें आपके दिमाग में रहे। जैसे कैपिटल एम कहीं आता है means memory location pointed by H L register pair, कहाँ पे रहेगा मेमोरी का location? H L register pair में। R stands for eight bit register, R P register pair के लिए है मीन्स सिक्सटीन बिट के लिए, R S means source register, R D means destination register and address means sixteen bit address हो सकता है, या अगर इनपुट आउटपुट की बात करेंगे तो एट बिट एड्रेस की बात होगी। और यहाँ पे यही एड्रेस जो हम लोग इनपुट आउटपुट इंस्ट्रक्शंस की बात करेंगे वहाँ पे आप देखेंगे कि एट बिट एड्रेस की बात हो रही होगी। तो चलिए शुरू करते हैं। इसमें सबसे पहले स्टैक ऑपरेशंस है। स्टैक ऑपरेशंस में देखते हैं कि क्या होता है। तो स्टैक में देख से देखिए यहाँ पे जो बीच में आप देख रहे होंगे वो तीन थालियाँ हैं, जस्ट एक के ऊपर एक प्लेट्स रखे हुए हैं। तो जो सबसे नीचे वाला प्लेट है वो सबसे पहले रखा गया होगा और जो टॉप वाला प्लेट है वो सबसे लास्ट में रखा गया होगा। और जब निकालेंगे प्लेट को तब भी क्या होगा, जो सबसे लास्ट में रखा गया है वो सबसे पहले निकल के आएगा। इसका मतलब क्या हुआ, और जो सबसे पहले रखा है वो सबसे लास्ट में निकलेगा। इसका मतलब क्या हुआ कि लास्ट इन फर्स्ट आउट के प्रिंसिपल पे स्टैक काम करता है आपका। स्टैक बेसिकली होता क्या है, स्टैक और कुछ अलग से नहीं होता है, जो मेमोरी आपके पास होती है उसी में एक अलग पार्ट होता है स्टैक का जो टेम्प्रोरी डेटा स्टोरेज के लिए डिफाइन किया रहता है। तो ये देख सकते हैं, the stack is a portion of read write memory set aside by user for the purpose of storing information. Temporarily store करने के लिए आप उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे सपोज करिए कि आपने स्टैक में कुछ राइट डाउन करना है, राइट डाउन करना है मतलब स्टैक में लिखना है। तो स्टैक में लिखने का मतलब क्या है, स्टैक में कोई डेटा ले जा करके स्टोर करना है प्रोसेसर के केस में। तो वहाँ पे कौन सा ऑपरेशन होगा, पुश ऑपरेशन उसको कहेंगे। और समटाइम्स जैसे स्टैक में पहले से कोई डेटा पड़ा हुआ है स्टैक में और उस डेटा को आप रिट्रीव करना चाह रहे हो, मीन्स बाहर निकालना चाह रहे हो, इसका मतलब क्या करना चाह रहे हो, पॉप करना चाह रहे हो, तो उस ऑपरेशन को क्या कहते हैं, पॉप इंस्ट्रक्शंस कहा जाता है, पॉप ऑपरेशन कहते हैं। तो चलिए अब दो देखेंगे हम लोग, पुश के आधार पे दो इंस्ट्रक्शन, पुश रजिस्टर पेयर और एक push P S W program status word मिलेगा हम लोगों को। Same as it is pop R P और पॉप पी एस डब्ल्यू, ये चार इंस्ट्रक्शंस स्टैक ऑपरेशन के अंदर में देखेंगे। तो सबसे पहला हम लोग देखते हैं पुश आर पी। इसमें क्या होता है कि पुश आर पी में रजिस्टर पेयर का इस्तेमाल होता है। रजिस्टर पेयर का मतलब क्या है, बी सी डी ई या एच एल रजिस्टर पेयर की बात होगी। तो यहाँ पे ये तो जो लिखा है वो तो क्लियर है कि इस इंस्ट्रक्शन में क्या होगा, जो स्टैक पॉइंटर होगा वो एक या दो से इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट होगा, वो सब आइए देख लेते हैं, बेहतर होगा डायग्राम के थ्रू इसको देखते हैं।
तो देखिए यहाँ पे ऑपरेशन में क्या होगा कि जो स्टैक पॉइंटर माइनस वन वाली जो भी वैल्यू होगी वो स्टैक पॉइंटर में चला जाएगा। फिर आरपीएच जो रजिस्टर पेयर में जो हाई वैल्यू होगी वो कहाँ जाएगा, स्टैक पॉइंटर पे इंडिकेट करेगा। और लोअर वाली वैल्यू कहाँ पे चली जाएगी, स्टैक पॉइंटर माइनस वन फिर से जो है स्टैक पॉइंटर पे जाएगा। मतलब ये स्टैक पॉइंटर कहने का मतलब ये कि स्टैक पॉइंटर फिर से एक डिक्रीमेंट करेगा और वहाँ पे क्या चला जाएगा, आरपीएल चला जाएगा। तो सपोज़ करिए कि इनिशियल पोजीशन डायग्राम में देखिए, इनिशियल पोजीशन में स्टैक पॉइंटर नीचे में है। जब कोई वैल्यू अगर हायर बाइट, पहले हायर बाइट हमेशा जब आप पुश करेंगे तो सबसे पहले हायर बाइट आएगा। तो हायर बाइट कहाँ जाएगा, जो भी मान लीजिए स्टैक पॉइंटर की वैल्यू होगी पहले से जो थी उससे ठीक एक पहले, मतलब माइनस वन वाले पोजीशन पे। और जब लोअर बाइट की बात करेंगे तो लोअर बाइट फिर से एक डिक्रीमेंट करेगा स्टैक पॉइंटर। तो देखिए नीचे से एक और दो, दो बार डिक्रीमेंट हो गया तो स्टैक पॉइंटर लोअर बाइट के पास इस तरह से स्टैक पॉइंटर माइनस टू वाले पोजीशन पे चला जाएगा आपका। एग्जाम्पल देखिए, जैसे सपोज करिए स्टैक पॉइंटर पहले से यहाँ पे दिया हुआ है टू थाउजेंड एच और डी ई की वैल्यू क्या दिया हुआ है रजिस्टर पेयर में one zero five zero H दिया हुआ है, जो कि आप डायग्राम में बिफोर एग्जीक्यूशन में आप देख सकते हो कि स्टैक पॉइंटर में कहाँ है वैल्यू, स्टैक पॉइंटर में टू थाउजेंड पहले से पड़ा है, डी में वन जीरो हायर वैल्यू और ई में लोअर वाला फाइव जीरो एच पहले से पड़ा हुआ है। और जो आपका टू थाउजेंड एच को अगर आप स्टैक ये जो डायग्राम बना है, तीन ब्लॉक्स बने हुए हैं, उस वो इस बेसिकली स्टैक पॉइंटर को दिखा रहा है। तो two thousand H, two thousand minus one करेंगे तो वन ट्रिपल एफ एच हो जाएगा, फिर माइनस एक करेंगे तो एफ से ई में चला जाएगा, मतलब one double F E H. तो ये तीन लोकेशंस रहेंगे आपके पास। जैसे ही एग्जीक्यूशन कंप्लीट होगा तो एग्जीक्यूशन कंप्लीट होगा तो आपको ध्यान से अगर आप ऊपर वाला देखे होंगे तो स्टैक पॉइंटर अपने से दो पॉइंटर ऊपर चला जाएगा। तो मान लीजिए इनिशियली दो टू थाउजेंड एच पे रहा होगा तो दो बार एक में हायर वैल्यू आया ऊपर वाले में, एक में उसके ऊपर वाले में लोअर वैल्यू, और वहाँ का एड्रेस क्या है वन डबल एफ ई। तो स्टैक पॉइंटर में आफ्टर एग्जीक्यूशन वैल्यू क्या हो जाएगी आपकी one double F E. D वाला तो जो वैल्यू पहले से पड़ा हुआ था वही अभी भी रहेगा पुश डी के केस में। और जो ये डी का जो वैल्यू है टेन, स्टैक में क्या वैल्यू जाएगी, टेन कहाँ जाएगा वन डबल एफ ई, मतलब जो स्टैक पॉइंटर जो टू थाउजेंड था उसके ठीक एक वाले ऊपर वाले में टेन चला जाएगा और उसके एक और ऊपर जाकर के क्या बैठ जाएगा, जो लोअर वैल्यू होगी वो ई रजिस्टर की जो वैल्यू है वो फाइव जीरो एच वो वन डबल एफ ई में चला जाएगा। तो यही चीज़ आपका पुश डी के केस में होता है। जब पुश पी एस डब्ल्यू की बात करते हैं तो पी एस डब्ल्यू का मतलब होता है जब हम लोग बात कर रहे होते हैं एक्यूमुलेटर और फ्लैग रजिस्टर, जो भी ऑपरेशन पुश या पॉप की मदद से होगा वहाँ पे या तो रजिस्टर पेयर होगा या पी एस डब्ल्यू होगा, या आप कह सकते हैं कि 16 बिट जो भी होगा वहाँ पे ऑपरेंड वो 16 बिट का पड़ा होगा। तो इस पुश पी एस डब्ल्यू में क्या होगा कि this instruction decrements stack pointer by one and copies the accumulator content into memory location pointed by stack pointer. It then decrements the stack pointer again by 1 and copies the flag register into the memory location pointed by the stack pointer. मतलब कहने का ये है कि जो एक्यूमुलेटर का कंटेंट होगा आप डायग्राम में बिफोर एग्जीक्यूशन वाले में देखें, चाहे पहले आपको समझा देता हूँ कि एक्यूमुलेटर की वैल्यू कहाँ चली जाएगी। पहले का जो स्टैक पॉइंटर का वैल्यू रहा होगा उसके ठीक एक माइनस वाले पोजीशन, मतलब स्टैक पॉइंटर माइनस वन वाला जो है वहाँ पे एक्यूमुलेटर चला जाएगा, और फिर उससे एक ऊपर means stack pointer minus two कह सकते हैं, या जो प्रेजेंट स्टैक पॉइंटर है उससे एक और डिक्रीमेंट करेंगे तो वहाँ पे आपका क्या चला जाएगा, फ्लैग रजिस्टर की वैल्यू चली जाएगी। ये एग्जाम्पल के तौर पे देखिए कि जैसे स्टैक पॉइंटर में आपने टू थाउजेंड एच कहा, ए में ट्वेंटी एच है, फ्लैग रजिस्टर में एटी एच है। नीचे बिफोर एग्जीक्यूशन में डायग्राम में देखिए स्टैक पॉइंटर में कितना है, टू थाउजेंड एच है, एक्यूमुलेटर में क्या पड़ा हुआ है, ट्वेंटी एच, फ्लैग रजिस्टर में क्या है, एटी एच। तो और फिर आपका टू थाउजेंड एच स्टैक पॉइंटर की वैल्यू है तो दो ऊपर डिक्रीमेंट कर दीजिए, जैसे टू थाउजेंड एच में से माइनस वन करेंगे तो वन ट्रिपल एफ एच बचेगा, फिर एक और डिक्रीमेंट करेंगे तो one double F E H बचेगा। अब push P S W instruction को जब आप एग्जीक्यूट करेंगे तो आफ्टर एग्जीक्यूशन क्या होगा आपके पास, आफ्टर एग्जीक्यूशन के बाद स्टैक पॉइंटर पे क्या चला जाएगा, वन डबल एफ ई, मतलब माइनस टू वाला जो लोकेशन है वो स्टैक पॉइंटर में चला जाएगा। एक्यूमुलेटर में क्या जाएगा, जो पहले से है ट्वेंटी और एटी वो तो रहेगा ही, और आफ्टर एग्जीक्यूशन जो स्टैक पॉइंटर की वैल्यू होगी वो कुछ इस तरह से सेट हो जाएगी, one double F, one triple F वाले पे क्या चला जाएगा, जो एक्यूमुलेटर में वैल्यू है हायर बिट वाली, मतलब टू जीरो एच, और जो लोअर है मीन्स फ्लैग रजिस्टर वाली वैल्यू एट जीरो, वो कहाँ चला जाएगा, वन डबल एफ ई वाला लोकेशन पे एट जीरो फिक्स हो जाएगा। अब बात करते हैं पॉप इंस्ट्रक्शन में क्या होगा। तो जो पुश में हो रहा है ठीक उसका अपोजिट क्या होगा, पॉप में होगा। पॉप में मतलब कहने का ये है कि जो स्टैक पॉइंटर की वैल्यू है, अभी पिछले वाले में क्या हो रहा था कि जो लोकेशन था इनिशियल लोकेशन, उससे पहले एक डिक्रीमेंट हो रहा था तो हायर वाली वैल्यू, एक और डिक्रीमेंट हो रहा था तो लोअर वाला वैल्यू उसमें जाके सेट हो रहा था। यहाँ पे क्या होगा पॉप वाले केस में कि जो आपका लोअर वाला वैल्यू है, it means that कि जो इनिशियल स्टैक पॉइंटर शो कर रहा होगा वो तो लोअर बाइट पे होगा, तो जब आप लोअर बाइट निकालेंगे तो स्टैक पॉइंटर एक से इंक्रीमेंट करेगा, फिर से उस हायर बाइट को जब आप निकाल लेंगे तो स्टैक पॉइंटर अपने ओरिजिनल पोजीशन पे जाएगा, तो प्लस टू होकर के निकल जाएगा। तो देखिए यहाँ पे आप लेफ्ट से राइट चलेंगे, इनिशियल पोजीशन कहाँ है, देखिए उस पुश का ठीक उल्टा यहाँ दिखेगा, दो ऊपर में है। जब आपने लोअर बाइट निकाल लिया, increment stack pointer and reads lower byte, read कर लिया। अब जब आप हायर बाइट को रीड करेंगे तो स्टैक पॉइंटर टू से डिक्रीमेंट कर जाएगा, तो वहाँ पे हायर बाइट भी निकल जाएगा। सेम एज इट इज़. अब जैसे देखिए स्टैक पॉइंटर टू थाउजेंड एच है, बी और सी यहाँ पे ब्लैंक दिया हुआ है, तो बेसिकली वो वैल्यू जो है यहाँ पे नहीं है बी और सी में, जैसे पिछले वाले में तो पुश वाले में पहले से पता था, अब यहाँ पे पॉपअप करना है, पॉप करना है इसका मतलब स्टैक पॉइंटर में पहले से वो वैल्यू फिक्स होगी, उसी को बी और सी में डालना है। तो देखिए टू थाउजेंड एच पे थर्टी पड़ा हुआ है, जैसे दिया हुआ है कि लोअर जो वैल्यू है वो three zero two thousand H पे पड़ा हुआ है, टू थाउजेंड वन पे फाइव जीरो पड़ा हुआ है, तो अगला लोकेशन क्या होगा, टू थाउजेंड टू एच ही होगा स्टैक पॉइंटर का, और initial value two thousand H दिया हुआ है। तो इसमें क्या होगा, जब आप पॉप बी करेंगे तो पॉप बी के केस में क्या होगा, स्टेक पॉइंटर पे क्या चला जाएगा वैल्यू, जो टू थाउजेंड टू, जहाँ पे देखिए थर्टी फिफ्टी के नीचे टू थाउजेंड टू है, दो से इंक्रीमेंट होगा तो दो हज़ार, दो हज़ार दो एच पे चला जाएगा, तो स्टैक पॉइंटर में दो हज़ार दो एच हो जाएगा। बी पे क्या वाली बी वाला जो है उस पर हायर बिट की वैल्यू जाएगी, तो हायर वाली कौन सी है, फाइव जीरो एच, तो फाइव जीरो एच वाली बी पे चली जाएगी, और सी पे क्या जाएगा, थ्री जीरो एच, जो कि लोअर बाइट वाली वैल्यू है। तो बिफोर एग्जीक्यूशन और आफ्टर एग्जीक्यूशन आप इस चीज़ को देख सकते हैं पॉप आर पी। उसी तरह से पॉप पी एस डब्ल्यू होता है, तो यहाँ पे क्या होगा, पॉप करना है पी एस डब्ल्यू, और पी एस डब्ल्यू क्या होता है, एक्यूमुलेटर होता है आपका, और साथ में क्या होता है, फ्लैग रजिस्टर होता है। तो एक्यूमुलेटर और फ्लैग रजिस्टर दोनों कंबाइंडली पी एस डब्ल्यू कहे जाते हैं, जिनको प्रोग्राम स्टेटस वर्ड कहा जाता है। तो इस कंडीशन में क्या होगा, पॉप करना है अब पी एस डब्ल्यू को, तो सेम जो पिछला देखे थे उसका अपोजिट यहाँ पे हो जाएगा। क्या क्या होगा, तो जैसे फ्लैग रजिस्टर है उसकी वैल्यू कहाँ पे होगी, लोअर बाइट की जगह पे, मतलब स्टेक पॉइंटर वहाँ पे इंडिकेट कर रहा होगा। जब ये फ्लैग रजिस्टर की वैल्यू एग्जिट कर जाएगी, बाहर आ जाएगी, तो स्टेक पॉइंटर एक से इंक्रीमेंट हो जाएगा, मतलब एस पी प्लस वन पे चला जाएगा। और फिर जहाँ पे एक्यूमुलेटर की वैल्यू है, जब वो भी वैल्यू बाहर आ जाएगी, पॉपअप हो जाएगी स्टेक से, तो क्या हो जाएगा आपका जो स्टैक पॉइंटर की वैल्यू है वो 200 इंक्रीमेंट हो जाएगी। तो यहाँ पे भी उसी तरह देख सकते हैं, बिफोर एग्जीक्यूशन सब दिया एग्जाम्पल में कि स्टेक पॉइंटर 2000 एच पे है, 2000 एच पे 30 एच पड़ा हुआ है, 2001 पे 50 एच पड़ा हुआ है, मीन्स फ्लैग की वैल्यू 30 एच दे दिया आपको, एक्यूमुलेटर की वैल्यू 50 एच दिया हुआ है। तो जब आप इनिशियली स्टैक पॉइंटर में क्या वैल्यू रहा होगा, 2000 एच, ए खाली होगा, एफ भी ब्लैंक होगा, और ये दोनों वैल्यूज़ कहाँ पड़ी होगी, स्टैक के अंदर में पड़ी होगी। 2000 पे फ्लैग रजिस्टर की वैल्यू होगी, 2001 एच पे एक्यूमुलेटर की वैल्यू होगी। तो जब यहाँ पे आप इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट करेंगे पॉप पी एस डब्ल्यू, तो उस कंडीशन में क्या होगा, जो हायर वाली वैल्यू है वो तो ए में जाएगा और लोअर वाली किसमें जाएगा, फ्लैग में जाएगा। तो देख सकते हैं आप लोअर मीन्स 30 वाला वैल्यू फ्लैग रजिस्टर में गया और एक्यूमुलेटर में 50 आ गया, और स्टेक पॉइंटर 2 से इंक्रीमेंट करके 2002 एच को इंडिकेट कर रहा है जहां वो पहले होना चाहिए था। तो इस तरह से पुश और पॉप इंस्ट्रक्शंस को आप देख सकते हैं। उसके बाद दो और इंस्ट्रक्शन है, एक एस पी एच एल है, एक एक्स टी एच एल है। तो एस पी एच एल क्या कहता है कि ये इंस्ट्रक्शंस जो होते हैं उसमें एच एल रजिस्टर पेयर की जो भी वैल्यू होती है वो स्टेक पॉइंटर में जाकर के कॉपीड हो जाती है। सपोज करिए कि एच एल रजिस्टर पेयर में एच में हमेशा क्या होगा, हायर बाइट होगा, एल में क्या होगा, लोअर बाइट होगा। तो ये स्टेक पॉइंटर में चला जाएगा। मीन्स जैसे एग्जांपल के तौर पे देखिए कि एच एल जो है 2500 एच लोकेशन को दिखा रहा है और एस पी एच एल कहीं लिखा हुआ है कमांड। इसका मतलब क्या होगा कि ये इंस्ट्रक्शन कॉपी करेगा 2500 एच को कहाँ पे, इंस्ट्रक्शन पॉइंटर में। और जब आपका ये इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट करेगा तो स्टैक पॉइंटर का कंटेंट क्या दिखाई देगा, 2500 एच दिखाई देगा। मीन्स एस पी एच एल के थ्रू क्या करते हैं, H L register pair का जो भी कंटेंट है उस कंटेंट को as it is stack pointer में कॉपी करने का काम करते हैं। फिर एक्स टी एच एल देखते हैं क्या होता है। तो एक्स टी एच एल में क्या होगा, तो एक्स टी एच एल में एक्सचेंज होता है। किस चीज़ का एक्सचेंज होगा? तो ये एक्सचेंज होता है आपका, this instruction exchanges the content of memory location pointed by a stack pointer with the content of L register and the content of next memory location with the, um, value of H register, and this instruction does not modify stack pointer contents. तो देखिए इसमें क्या होगा कि स्टैक पॉइंटर की जो वैल्यू होगी वो L में चला जाएगा और स्टैक पॉइंटर प्लस वन की वैल्यू H में जाएगा। कैसे जाएगा, मान लीजिए एग्जांपल देखते हैं कि HL जो है 3040H वैल्यू है, स्टैक पॉइंटर 2700H है, 2700H पे क्या कंटेंट है, 50H है, और 2701 पे क्या कंटेंट है, 60H है। अब क्या होगा, एक्स टी एच एल जब आएगा तो स्टैक पॉइंटर 2700H है, H में वैल्यू क्या है आपका, वो पहले से आपको बताया गया है कि H L means higher byte आपका 30 हो गया, लोअर बाइट आपका 40H हो गया। तो बिफोर एग्जीक्यूशन ये आपकी वैल्यूज़ दी हुई है। साथ में स्टेक की वैल्यूज़ भी आपको पता है कि 2700 पे 50 है, 2701 पे 60H पड़ा हुआ है। जब ये X T H L command execute करेगा तो उस कंडीशन में क्या होगा कि जो स्टेक की वैल्यू है 50 और 60 वाली जो वैल्यू है और यहाँ जो एच एल की वैल्यू, ये दोनों आपस में एक्सचेंज करेंगे। कैसे करेंगे, जैसे देखिए लोअर वाली वैल्यू कहाँ पे होगी, 2700 एच पे 50, और यहाँ लोअर क्या है 40, तो ये 50 और 40 आपस में एक्सचेंज करेंगे। देखिए दोनों की वैल्यू आपस में एक्सचेंज हो रही होगी। और एच में क्या है 30 है, और यहाँ हायर बाइट कहाँ पे है 2701 एच लोकेशन पे है, तो 60 और 30 आपस में एक्सचेंज हो जाएंगे आफ्टर एग्जीक्यूशन। तो इस तरह से क्या होगा, बिफोर एग्जीक्यूशन और आफ्टर एग्जीक्यूशन एच एल की वैल्यू स्टैक पॉइंटर की वैल्यू के साथ एक्सचेंज हो जाएगी। उसके बाद कुछ आईओ इंस्ट्रक्शंस हैं, इनपुट आउटपुट इंस्ट्रक्शंस। तो इसमें क्या होते हैं कि इन एड्रेस 8 बिट, अभी आपसे पीछे मैं बताया था कि जब भी हम इनपुट और आउटपुट में एड्रेसेस की बात करेंगे तो वहाँ हमेशा कितने बिट की बात करते हैं, 8085 में 8 बिट एड्रेस की बात करते हैं। तो इसमें क्या होगा, इन एड्रेस 8 बिट का मतलब क्या है कि जो भी वैल्यू होगा एड्रेस 8 बिट का वो कहाँ चला जाएगा, अक्यूमुलेटर में चला जाएगा। Means this instruction copies the data at the port whose address is specified in the instruction into the accumulator. वो जो भी एड्रेस वहाँ पे जो भी पोर्ट एड्रेस डिफाइंड होगा वो एक्यूमुलेटर में चला जाएगा। Example, port address 80H, data stored at the port address 80H, 80H is equal to 10H है, मान लीजिए वहाँ पे वो कंटेंट 10H है, तो in 80H this instruction will copy the data stored at address 80H that is data 10H in the accumulator. जो भी 80H पे जो भी उस एड्रेस पे डेटा है 10H वो कहाँ कॉपी हो जाएगा, एक्यूमुलेटर में कॉपी हो जाएगा।
फिर कह रहा है कि आउट एड्रेस 8 बिट। अब इसमें क्या होगा कि जो भी एक्यूमुलेटर का कंटेंट होगा वो कहाँ जाके कॉपी हो जाएगा, उस पर्टिकुलर एड्रेस में जो कि 8 बिट का एड्रेस होगा। Means this instruction sends the content of accumulator to the output port whose address is specified within the instruction. जैसे सपोज करिए एग्जांपल के तौर पे A is equal to forty H है, मीन्स एक्यूमुलेटर की वैल्यू क्या है, फोर्टी एच है, और आउट फिफ्टी एच कमांड लिखा हुआ है। इसका मतलब क्या है, ये जो एक्यूमुलेटर का जो वैल्यू है फोर्टी एच वो कहाँ जा करके सेव होगा, फिफ्टी एच जो भी पोर्ट एड्रेस है उस एड्रेस पे जाके सेव होगा। मतलब this instruction will send the content of accumulator forty H to the output port whose address is fifty H. तो फिफ्टी एच एड्रेस बता रहा है, उस एड्रेस पे कंटेंट चला जाएगा और जाके सेव हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे कुछ मशीन कंट्रोल इंस्ट्रक्शंस हैं, जैसे E I, D I, N O P, halt, SIM और रिम, ये छः इंस्ट्रक्शंस हैं, मशीन कंट्रोल इंस्ट्रक्शंस कहे जाते हैं। इसमें क्या होता है, इन ई आई का मतलब होता है इनेबल इंटरप्ट। इसमें क्या करता है, यह इंस्ट्रक्शन सेट करता है इंटरप्ट इनेबल फ्लिप फ्लॉप को इंटरप्ट्स इनेबल करने के लिए। When micro processor is reset और after interrupt acknowledgement the interrupt enable flip flop is reset and this instruction is use to re enable the interrupt. मतलब कहने का मतलब ये है कि अगर कोई इंटरप्ट जो है डिसेबल हो जाता है तो उसको इनेबल करने के लिए ई आई इंटरप्ट्स का इस्तेमाल किया जाता है। डी आई का क्या काम है, तो D I this instruction resets the interrupt enable flip flop. जो भी यहाँ पे डिसेबल इंटरप्ट में क्या होता है कि जो भी, अ, इंटरप्ट्स अगर कोई है तो उसको अगर डिसेबल करना है तो उसके लिए डिसेबल इंटरप्ट्स किए जाते हैं। और ट्रैप जो होता है वो तो पता ही है कि ट्रैप क्या है, नॉन मास्केबल इंटरप्ट है। तो अगर ट्रैप नॉन मास्केबल इंटरप्ट है तो उसको तो डिसेबल किया नहीं जा सकता है, तो वो हमेशा इनेबल रहेगा। ट्रैप को छोड़ के बाकी जो भी इंटरप्ट्स होते हैं उसको डिसेबल करने के लिए डी आई कमांड का इस्तेमाल किया जाता है। उसके बाद एन ओ पी होता है। एन ओ पी का मतलब क्या है कि नो ऑपरेशन is performed. अगर आपने कमांड में एन ओ पी लिख दिया, इसका मतलब है कि कोई भी ऑपरेशन परफॉर्म नहीं होना है। हॉल्ट, एच एल टी, हॉल्ट का मतलब ये होता है कि ये इंस्ट्रक्शन जो होता है हॉल्ट कर देता है प्रोसेसर को। It can be restarted by a valid interrupt और बाई अप्लाइंग अ रीसेट सिग्नल। जैसे आपने कोई वैलिड इंटरप्ट सिग्नल दे दिया या कोई रीसेट सिग्नल आपने अप्लाई कर दिया, उसके माध्यम से फिर आप प्रोसेसर को रीस्टार्ट कर सकते हैं। अदरवाइज अगर आपने एच एल टी इंस्ट्रक्शन, जैसे कोई भी प्रोग्राम देखेंगे उसके नीचे एच एल टी लिखा रहता है, इसका मतलब क्या है कि वो प्रोसेसर को हॉल्ट कंडीशन में डाल देता है। सिम इंस्ट्रक्शन क्या होता है कि इसमें इंटरप्ट को जो है सेट इंटरप्ट मास्क, मतलब इंटरप्ट को मास्किंग कर दिया जाता है इसमें, और सीरियल आउटपुट डेटा पिन को भी यहाँ पे, अ, सीरियल डेटा आउटपुट के लिए इस्तेमाल किया जाता है। जैसे यहाँ देखिए SIM instruction, this instruction mask the interrupt as desired, जो डिजायर्ड इंटरप्ट्स होते हैं उसको मास्क किया जाता है। And it also sends out serial data through S O D pin. For this instruction command byte must be loaded in the accumulator. और इसके लिए कमांड बाइट कहाँ इस्तेमाल किया जाता है, कमांड बाइट, अ, बाइट होता है 8, अ, बिट का, जिसको कि एक्यूमुलेटर में लोड कर दिया जाता है। जैसे आप देख सकते हैं एट बिट का यहाँ पे क्या है कि डी जीरो से लेके डी सेवन बिट, हर बिट का जो ये एट बिट का कमांड वर्ड होगा सिम के लिए, ऐसा ही एक कमांड वर्ड दूसरे टाइप का होगा जो कि रिम के लिए इस्तेमाल होगा, रीड इंटरप्ट मास्क के लिए। तो इसमें क्या होता है, पहला डी जीरो फिक्स्ड है ये location, M five point five, mask five point five, mask six point five, mask seven point five, उसके बाद mask set enable, restart seven point five, reset seven point five, फिर डी फाइव अनयूज्ड बिट रहता है, फिर सीरियल आउटपुट इनेबल और सीरियल आउटपुट डेटा। तो इस तरह से एट बिट्स जो है ये सेट इंटरप्ट मास्क में इस्तेमाल किए जाते हैं। उदाहरण के तौर पे देख लीजिए, जैसे एक्यूमुलेटर में सपोज करिए जीरो ई एच पड़ा हुआ है, उस कंडीशन में क्या होगा, डी जीरो से लेकर डी सेवन तक, जीरो ई का मतलब क्या हुआ, चार बार जीरो, ई का मतलब फिफ्टीन हुआ, सॉरी फोर्टीन हुआ, इसका मतलब वन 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 और जीरो। तो ये इस तरह से रखा हुआ रहेगा। इसका मतलब अगर सेम इंस्ट्रक्शन लिखा है और एक्यूमुलेटर की वैल्यू जीरो ही पड़ी हुई है तो वो क्या रीड करेगा instruction, this instruction will mask R S T seven point five and R S T six point five interrupt, whereas R S T five point five interrupt will be unmasked. देखिए डी जीरो वाले बिट की वैल्यू जीरो है ना, तो देखिए ऊपर में आपका जीरो पे अनमास्क है, तो वो वही लिख रहा है कि R S T five point five unmask रहेगा। और यहाँ पे चूँकि डी सिक्स और डी सेवन पे आउटपुट को देखते हैं हम लोग, और आउटपुट पे दोनों वैल्यू जीरो है, इसका मतलब आउटपुट भी जीरो रहेगा और आउटपुट डिसेबल रहेगा। वही लिख रहा है it will also disable serial output. And the last instruction, चौहत्तरवा इंस्ट्रक्शन जो असेंबली लैंग्वेज प्रोग्रामिंग में है, वो रिम इंस्ट्रक्शन। इसमें भी क्या होता है कि एक आठ बिट का कमांड होता है। इसमें भी जो D zero, D one, D two, D three, D four, D five, D six और डी सेवन, इसके आठों बिट जो हैं वो यूज़ में आते हैं। तो जैसे पहला बिट है कि set R S T five point five is masked, दूसरा सिक्स पॉइंट फाइव मास्क कब होगा, सेट होगा, फिर seven point five set if R S T seven point five is masked रहेगा। फिर उसके बाद फिर यहाँ पे अगर डी फोर, डी फाइव और डी सिक्स की डी सिक्स की बात करेंगे तो set if R S T seven point five is pending, मतलब इधर वाला राइट वाला केस में मास्क की कंडीशन है, लेफ्ट वाले केस में पेंडिंग की कंडीशन होगी। यहाँ पे सीरियल इनपुट डेटा की बात करते हैं हम लोग डी सेवन बिट पे, और आई क्या होता है, set if interrupt enable flip flop is set, तो उसके लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो जैसे सपोज करिए कि अगर कोई रजिस्टर ए हो एक्यूमुलेटर जिसमें कंटेंट अगर फोर बी एच पड़ा हुआ है और रिम इंस्ट्रक्शन अगर आ जाए तो उस कंडीशन में एक्यूमुलेटर का इस कंटेंट के कारण क्या होगा इम्पैक्ट। तो सबसे पहले तो वो देखेगा कि पहला बिट जैसे D zero five point five है, तो इसका मतलब क्या है कि R S T five point five and R S T six point five are masked. यहाँ से यहाँ से डी जीरो और डी वन को वो देखेगा तो कहेगा कि पहले तो मास्क है दोनों, फिर कंडीशन क्या देखेगा, D seven M seven point five मतलब डी टू बिट पे देखेगा जीरो, इसका मतलब क्या है R S T seven point five क्या है आपका या अगर वो देखेगा डी सिक्स वाले बिट को कि वन है, सेट है, इसका मतलब R S T seven point five pending वाली कंडीशन में है। फिर आई को चेक करेगा, मीन्स डी थ्री वाले बिट पे देखेगा वैल्यू वन है, इसका मतलब क्या है, interrupt enable flip flop set है। और फिर देखेगा S I D D seven वाले बिट पे जीरो है, इसका मतलब serial input data is zero. तो इस तरह से कमांड वर्ड्स का इस्तेमाल करके सिम इंस्ट्रक्शन या रिम इंस्ट्रक्शंस को एग्जीक्यूट कराया जाता है। तो इस तरह से हमने यहाँ पे आप लोगों के साथ चौदह इंस्ट्रक्शन इसमें भी डिस्कस किया और इससे पहले जो है सिक्सटी इंस्ट्रक्शंस ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। तो टोटल चौहत्तर इंस्ट्रक्शंस थे, चौहत्तर इंस्ट्रक्शन आप लोग के साथ डिस्कस कर चुका हूँ। अब आप लोग इसको नोट डाउन करेंगे और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करेंगे ताकि ज़्यादा से ज़्यादा छात्रों को इसका लाभ भी मिल सके। नेक्स्ट क्लास में अब हम आप लोगों के साथ 8086 का पिन डायग्राम और ब्लॉक डायग्राम डिस्कस करेंगे। धन्यवाद।